नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सपना दानू स्वागत है आपका हमारी चैनल स्पोर्ट्स आर्ट पर आईपेल दोहजार पच्चिस से पहले लखनो सुपर जायंस में खलबली मचीवी थी कि जिसे लेकर खूब चर्चा हो रही थी कप्तान केल राहुल को लेकर लगातार खबरे सामने आ रही थी और कहा ये जा रहा था कि आईपेल दोहजार पच्चिस में लखनो केल राहुल को रिलीस कर देगी वो उन्हें अपनी टीम का हिस्सा नहीं बनाएगी यहां तक की नई कप्तान को लेकर भी कयास लगने शुरू हो गए थे और सूरे कुमार यादव रोहित शर्मा को लखनो का नया कप्तान बनने की उमीद की जा रही थी लेकिन अब इन सभी कयासों पर कहीं न कहीं विराम लग चुका है क्योंकि लखनो के मालिक संजीव गोयंका ने बड़ा बयान दे दिया है जिसने ये पक्का कर दिया है कि लखनो का कप्तान कोई नया कप्तान नहीं बलकि केल राहुल को ही इसके जिम्मिदारी मिलेगी आखिर क्या है पूरी खबर चलिए आपको बताते हैं आईपल 2025 शुरू होने से पहले लखन सुपर जायंस ने फैस्टल रेने शुरू कर दिये हैं और आउक्षन से पहले अपना नया मेंटॉर भी चुर लिया है उन्होंने भारती टीम के दिगज खिलाडी रह चुके जहीर खान को अपनी टीम का मेंटॉर बना कर एक एहन फैस्टल लिया है जहीर खान से पहले गौतम गंभीर लखन सुपर जायंस के मेंटॉर थे गंभीर के आईपल 2023 में केक्यार जोइन करने के बाद ये लखन के मेंटॉर का पद खाली था जिसके बाद जहीर खान को टीम के साथ जोडने के बाद लखन के मालिक संजीव गयंका ने एक प्रेस कॉन्फरेंस कर केल राहूल को लेकर भी बड़ी बात बोली वहाँ उनसे सवाल किया गया की खबरे आ रही थी कि लखनव राहूल को रिटेन नहीं करेगी जिस पर केल राहूल को लेकर संजीव गयंका ने कहा केल राहूल लखन सुपर जायंस परिवार के एक एहम हिस्सा है मैं किसी तरह की अटकलू पर बात नहीं करना चाहूँगा अभी कप्तानी और डिटेंशन के मामले पर फैसला लेने में काफी समय बाकी है कुछ भी करने से पहले सब कुछ सोच समझ कर किया जाना चाहिए आपको बता दे आईपिल 2024 में लखनो की टीम कुछ खास प्रदशन नहीं कर पाई थी इस दोरान देखा गया था कि संजीव गोयंका मैदान पर ही कप्तान केल राहुल पर काफी घुसा होवी थे उनका घुसा मैदान पर ही लाइफ कैमरे में केल राहुल के उपर फूट गया था जिसका वीडियो सोचल मीडिया पर आपकी तरह फैल गया था और तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही थी तब इस खबर ने काफी सुट्ख्या बटोरी थी और संजीव गोयंका के बयान से पहले तक ये माना जा रहा था कि आईपल दोहजार पच्चिस में केल राहुल एलेजे की कप्तानी नहीं करेंगे यहां तक कि उन्हें टीम से भी हाथ धोना पड़ सकता है ऐसा कहा जा रहा था लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि केल राहुल की कप्तानी सेफ है वो कहीं नहीं जाने वाले और संजीव गोयंका केल राहुल के बीच आईपल 2024 में जो कुछ भी हुआ था वो अब सब खत्म हो चुका है लखनव नई शुनवात करने वाली है खैर अब देखना होगा लखनव आईपल 2025 में कैसा प्रदेशन करती है किन रणनीतियों के साथ मैदान मोतरती है वैसे आपका केल राहुल और संजीव गोयंका के जबयान को लिकर क्या कुछ कहना है कॉमेंट करके जरूर बताए साथ अगर आपने अब तक हमारी यूट्यूब चैनल स्पोर्स आर को सब्स्क्राइब नहीं किया है तो जल्दे से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूट